हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मेरा नाम है आशीष गौतम। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे घनानंद के कवित्त। जी हाँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट एसओएल से कर रहे हैं, जो रेगुलर कर रहे हैं, जो एनसी वेब की छात्राएं हैं, ये कविता जो है, ये कोर्स Hindi Kavita मध्यकाल और, और आधुनिक काल, यदि आपके पास हिंदी डिसिप्लिन है बी ए प्रोग्राम में, तो ये कोर्स समान रूप से तीनों पर लागू होता है, चाहे आप रेगुलर स्टूडेंट हो, चाहे एसओएल के, चाहे आप नॉन कॉलेज के। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं घनानंद का कवित्त, यानी कि हिंदी कविता और मध्यकाल आधुनिक काल में लगा हुआ है। आपका पेपर यूनिक कोड आपको पता होगा बासठ जीरो पाँच बारह जीरो एक है। सेमेस्टर सेकंड होता है ये आपका BA programme Hindi discipline CBCS model. तो चलिए देख लेते हैं। देखिए मैं आपको बता दूं, ये आपका BA programme semester two Hindi discipline specific core course Hindi Kavita मध्यकाल और आधुनिक काल। हमने कबीर के दोहे, गोकुल लीला, दोहावली छंद, दोहे और कवित्त घनानंद अब पढ़ेंगे। हमने पहला का ये सारा चीज़ें कवर कर दी हैं। आज हम पढ़ेंगे इकाई दो का, यानी कि आपका यूनिट टू का सेकंड चैप्टर कवित्त घनानंद। ठीक है, कवित्त घनानंद आज हम इस वीडियो में ये जानने जा रहे हैं। आखिरकार इस कवित्त के जितने भी व्याख्या सहित पद होंगे उनको हम संदर्भ सहित, व्याख्या सहित, प्रसंग सहित और शब्दार्थ सहित जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा पहला पद है। देखिए मैं आपको बता दूं, घनानंद को रसमूर्ति कहा जाता है। ठीक है, आपको पता ही होगा घनानंद, इन्हें आनंद घन के नाम से जाना जाता है। सुजान स्त्री के प्रेम के मारे ये काफ़ी ज़्यादा तन्हा हो गए थे और उन्हीं की तन्हाई में इन्होंने बहुत सारे अपने ग्रंथ लिख डाले। तो देखिए घनानंद का पहला पद है, जरा इसे देख लेते हैं। इसमें लिखा है, रावरो रूप की रीति अनूप नया नयो लागत ज्यों ज्यों निहारिये, तियो इन आँखिन बानी अनोखी आघानी कहूँ नाही आनी तिहारिये। एक ही जीव हुतु सूतो बारियो, सुजान संकोच ओ सोच सहारियो, रोकी रहे ना देह घनानंद बावरी रीझ के हाथनी हारिये। एक बार जरा दोबारा देखते हैं। रावरो रूप की रीति अनूप नयो नयो लागत जियो जियो निहारिये, तियो इन आँखिन बानी अनोखी आंगिन कहो नहीं आनी तिहारी, एक ही जीव हितु सो तो बारिय, सुजान संकोच सो सोच सहारी, रोक रहे न दहे घनानंद बाबरी रीझ के हतान हारी। तो ये आपका पद है, इसका व्याख्या भाव हम देख लेते हैं। अब देखिए, जब आप व्याख्या करते हो तो मैंने हमेशा अपनी वीडियो में बताया है कि आप शुरू के दो शब्द उस पद के और एंड के दो शब्द लिख दीजिए, जिससे टीचर को जो अथवा में क्वेश्चन आता है ये आपका छः से लेकर आठ नंबर तक का, इसकी आपको सप्रसंग व्याख्या करनी पड़ती है। और इस वीडियो में हम घनानंद के सभी कवित्त की सप्रसंग व्याख्या देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर व्याख्या भाव में पहले क्या दे रखा है, रावारो रूप की रीति, तो यहाँ पे से इसके चार शब्द ले लिए ले लिए और एंड के तीन शब्द ले लिए, के हाथिन हारिये। तो इस प्रकार से अब इसके हम शब्दार्थ देख लेते हैं इस पद के। देखिए इसमें एक शब्द आया था राबरो आपके, राबरो आपके, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अनूप, ठीक है। देखिए यहाँ पर शब्दार्थ में प्रिंट आउट में थोड़ी गड़बड़ है समझने में। देखिए यहाँ पर एक शब्द है राबरो, राबरो स्टार्टिंग में ही है, ठीक है। पहला शब्द है राबरो, सिंगल एक वर्ड राबरो। राबरो का मतलब है आपके, ठीक है, आपके। एक शब्द आया था अनूप, अनूप कहाँ है? ये रहा, ठीक है। चौथा शब्द है ये अनूप, चौथा पांचवा अनूप। अनूप का मतलब है अनुपम। अघानी, अघानी का मतलब क्या है? तृप्ति, ठीक है। अघानी का मतलब क्या है? तृप्ति। बीचों बीच है, सेकंड लाइन का शब्द है। अघानी का मतलब तृप्ति। जीव का मतलब हृदय और बारो बारियों का मतलब न्योछावर कर दिया। सहारियों का मतलब, सहारिये का मतलब सहारा दीजिए। दहे, देह का मतलब जलती है। रिजी का मतलब रीझना। मोहित का मतलब मोह हो जाना। और हुतो का मतलब था, हुतो का मतलब क्या है? था, ठीक है। इस प्रकार से हमने ये सारे शब्दार्थ देख लिए देख लिए हैं। अब हम प्रसंग की ओर चलते हैं। तो देखिए इसका प्रसंग क्या है। इसमें लिखा हुआ है, प्रस्तुत छंद के रचयिता कवि घनानंद हैं। घनानंद स्वच्छंद काव्यधारा के आधार स्तंभ हैं। इन्होंने अपने काव्य में स्वच्छंद प्रेम के गीत गाए हैं। अपने व्यक्तिगत जीवन में इन्होंने जो कुछ भोगा है, जो कुछ देखा है, उसी से ही अपने काव्य में वर्णित किया है। यानी कि जब ये सुजान के कारण तन्हा हो गए तो जो उनकी मतलब कि तन्हाई में जो काफ़ी ज़्यादा इन्हें उनकी याद आई, हम यूँ कह सकते हैं। तो जिस प्रकार का रूपरेखा इनके हृदय में चली, उसी को ही इन्होंने प्रकट अपने काव्यों में करा है। इस छंद में कवि ने अपनी मोहित स्थिति, मोहित का मतलब किसी से मोह हो जाना, लगाव हो जाना, अपनी मोहित स्थिति को स्पष्ट किया है। उनकी प्रेमिका यानी कि जिसका नाम क्या है, सुजान, नर्तकी थी ये, ठीक है, राज दरबार में। सुजान राजा रंगीला, पढ़ा पढ़ा होगा आपने, रंगीला के दरबार में ये राज दरबारी कवि थे ये सुजान, और ये नर्तकी थी। उस नर्तकी से प्रेम हो जाता है सुजान को, और सुजान, इसकी स्टोरी मैं आपको बताऊंगा, ऐसी बात नहीं इस पद के ख़त्म होने के बाद। तो यहाँ पर देखिए इसमें लिखा हुआ है, इस छंद में कवि ने अपनी मोहित स्थिति को स्पष्ट किया है। उनकी प्रेमिका सुजान बहुत ही सुंदर है, यह विलक्षण सौंदर्य पल पल नया रूप धारण कर लेता है। इसका व्याख्या देख लेते हैं। तो व्याख्या क्या है देखिए, इसमें लिखा है, कवि अपनी प्रियतमा को उसके रूप सौंदर्य के विषय में बताते हुए कहता है कि, यानी कि कवि कौन है, घनानंद। उसके उसके का मतलब यहाँ किसके से है, सुजान से। सुजान के रूप सौंदर्य के सब्जेक्ट के बारे में बताते हुए घनानंद कहते हैं कि हे सुजान, तेरा रूप सौंदर्य अद्भुत है, आपके रूप की रीति बड़ी अनोखी है, इसे ज्यों ज्यों देख देखो यह हर बार नया लगता है। यानी कि इसे मैं जब जब बार देखूं, जितनी जितनी बार देखूं, ये रूप मुझे इतना नया लगता है। उसकी गति बड़ी विचित्र है, यानी कि जो वो चलती है, वो जो उसकी जो चाल है वो बड़ी विचित्र है। यानी सुजान का रूप सौंदर्य क्षण क्षण परिवर्तनशील है, यानी कि हर थोड़े थोड़े समय बाद बदलाव आता रहता है। उसे जितनी बार देखा जाए, जितना देखा जाए, उसमें एक नवीनतम की अनुभूति होती है, यानी कि नयापन देखने के लिए मिलता है। यही सुंदरता की कसौटी है कि वह हर क्षण नवीन लगे। घनानंद के नेत्रों को भी अनोखी आदत पड़ गई है कि वह सुजान के रूप के अतिरिक्त और किसी को देखना भी पसंद नहीं करते हैं। किसी और को देखकर उन्हें तृप्ति नहीं होती। तृप्ति का मतलब है उन्हें शांति, संतुष्टि नहीं मिलती किसी और को देखकर। उन्हें हर समय सुजान को देखना ही अच्छा लगता है। हे सुजान, मेरे पास एक प्राण था, यानी कि मेरे पास एक लाइफ थी, मेरे पास एक जीवन था, वह भी मैंने तुम्हारे रूप सौंदर्य पर न्योछावर कर दिया, तुम्हारे रूप के, तुम्हारे सौंदर्य पर न्योछावर कर दिया। अब मैं लोक की लाज पर परलोक की चिंता से मुक्त हो गया हूँ। अब मैं लोक की लाज मतलब कि जो पब्लिक की जो वो होती है कि शर्म जो होती है कि शर्म जो लगती है पब्लिक को, अब मैं उससे परे हो गया हूँ।
अब मुझे किसी बात की चिंता नहीं है, मैं चिंता से परे हो गया, मुक्त हो गया हूँ। मैं अपनी रीझ के हाथ हाथों सब कुछ हार गया हूँ। मतलब कि जो मैं रीझ रहा हूँ इतना, मैं उसके हाथों सब हार गया हूँ। अर्थात मैं तुम्हारे प्रति इतना अनुरुक्त हो गया हूँ, इतना झुकाव हो गया है तुम्हारे प्रति कि रोकने पर भी अपने मन को मैं कंट्रोल नहीं कर पाता। तुम्हारी याद मुझे निरंतर जलाती रहती है, सताती रहती है। अर्थात सुजान के प्रति घनानंद बहुत अनुरुक्त हो गए हैं। देखिए घनानंद की मैं आपको एक स्टोरी छोटी सी बताऊं तो देखिए घनानंद के ऊपर हमने इनका पूरा जीवन परिचय लगभग लगभग आधे घंटे की वीडियो होगी, आपको आई बटन में देखने के लिए मिल जाएगी, वरना एंड स्क्रीन में जब इस वीडियो को ख़त्म लास्ट में देखोगे तो वहाँ पे घनानंद की पूरी बायोग्राफी आपको देखने के लिए मिल जाएगी, आप देख सकते हो। देखिए मैं आपको शॉर्ट शॉर्ट में इनकी कहानी बता देता हूँ घनानंद के। देखिए घनानंद जो है रंगीला के दरबार में राज कवि रहते हैं और राजकवि रहते हैं, किसी को पता लग जाता है घनानंद जो है लिखने के स्थान पे मतलब कि वो काव्य तो अच्छे करते ही करते हैं, लेकिन ये अच्छा गाते भी हैं। ठीक है, जब ये रंगीला को पता लगती है तो रंगीला कहते हैं चलो भाई घनानंद को गवाओ। फिर घनानंद कहते हैं मैं तो नहीं गाऊंगा, पर उस घनानंद को जो ये बातें राजा को बताता है घनानंद की सारी बातें, उस व्यक्ति को पता होता है कि भाई ये जो है ना ऐसे नहीं गाएगा, अगर सुजान आ जाएगी तो ये गाएगा। तो क्या होता है, राजा कहता है बुलाओ सुजान को। सुजान के सामने इतना अच्छा गाते हैं, इतना अच्छा गाते हैं घनानंद, और वो भी नाचती हैं जो नर्तकी रहती हैं, नर्तकी का नाम होता है सुजान। ठीक है, सुजान को बुलाया जाता है, सुजान नर्तकी रहती हैं उसी दरबार में, सुजान को बुलाया जाता है और वो काफ़ी अच्छा गाते हैं। कहते हैं कि इतना अच्छा गाया कि पूरा जो दरबार था वो मंत्र मंत्र मुग्ध हो गया जब इस प्रकार से गाया तो। अब राजा को गुस्सा आ जाता है जैसे ही मतलब कि सभा वगैरह ख़त्म हो जाती है कि तुमने मेरी आज्ञा का पालन नहीं किया, मेरे आदेश पे नहीं नाचे, इस नृत्य की जो इस ये बेस्या है, नचनिया है, इसके इसको तुमने देख के गाना स्टार्ट कर दिया, तो इसे घनानंद को जो है देश निकाल कर दिया। जब देश निकाल दिया यानी कि राज्य से बाहर कर दिया अपने रंगीला ने, जब इन्हें मतलब कि अपने राज्य से बाहर निकाल दिया तो सुजान ने भी इन्हें नहीं रोका, सुजान भी इनके साथ नहीं आई। सुजान से इन्हें इन्होंने कहा था घनानंद ने कि भाई तुम मेरे साथ आ जाओ, पर सुजान नहीं आई। होता क्या है, ये वृंदावन चले जाते हैं, ये वृंदावन चले जाते हैं घनानंद वहाँ पे, ये वृंदावन चले जाते हैं। ये एक देव हैं, उनके साथ पास ये शरण लेते हैं। वहाँ पे वृंदावन जाके क्या करते हैं, अपनी किसी झोपड़ी में वहाँ पे रहने लग जाते हैं। कहते हैं कि नीदर शाह के आक्रमण के समय इनका मृत्यु हो गई थी। इनकी मृत्यु के लिए भी अजीब वो हैं क्षण। कहते हैं कि नीदर शाह को पता लग, नीदर शाह द्वितीय आक्रमण करने आता है वृंदावन के क्षेत्र में, और उसे पता लगता है कि रंगीला के जो मीर मुंशी हैं, मैं आपको बता दूं घनानंद जो हैं रंगीला के दरबार के मीर मुंशी थे। मीर मुंशी का मतलब ये मान लो कि जैसे इस दौरान का प्रमुख सेक्रेटरी होता है भारत का गृह मंत्रालय का, ऐसे हम मीर मुंशी कह सकते हैं कि जो प्रशासन का कार्य का मुखिया हो वो मीर मुंशी कहलाता था उस ज़माने में। तो जब नीदर शाह को पता लगता है कि भाई मीर मुंशी जो है इस हमारे इस वाले क्षेत्र में रहना आया है और जो नीदर शाह है वो तो आक्रमण करना आया है, तो मीर मुंशी के पास, उसके पास बहुत पैसा होगा जो रंगीला के दरबार से वो भग के यहाँ पर आया है। तो नीदर शाह अपने सेना को भेजते हैं, जाओ मीर मुंशी के पास, घनानंद के पास जाते हैं। घनानंद से वो मांगते हैं कि धन दो धन, ठीक है, क्या मांगते हैं वो, धन दो धन। तो भाई वो तो कहते हैं धन तो मेरे पास है नहीं, यानी कि वो ऐसे कहते हैं कि मुझे जो है धन दे दो। वो कहते हैं मेरे पास धन नहीं, मेरे पास रज है, रज, ठीक है। अब अब यहाँ पर देखिए, थोड़ा समझिए, यहाँ पर मिस्टेक हुई है। कहने का मतलब क्या है कि वो जब आते हैं, सेना आती है घनानंद के झोपड़ी में, तो घनानंद से कहते हैं कि हमें रज दो रज, ठीक है, क्या दो, रज दो रज। रज का मतलब है धन से। तो वो रज मांगने जाते हैं सेना, वो कहता है मेरे पास रज नहीं है, मेरे पास जर है, जर। जर का मतलब होता है मृदा, यानी कि मिट्टी। कहते हैं कि मुझे, मेरे पास है तो केवल मिट्टी, जो मैं अंतिम पदवी सुजान के प्रति, सुजान के नाम के लिए लिख रहा हूँ। अगर मैं, तुम मुझे मारो तो मुझे ऐसा मारियो, इतना तड़फा तड़फा के मारियो कि मैं अंतिम सांस तक सुजान का मुझे नाम याद रहे, अंतिम सांस मेरी सुजान की रहे, ऐसे वो कहते हैं। और जब ये बात नीदर शाह को पता लगती है तो नीदर शाह इनका इन्हें काट देते हैं, इन्हें तलवार से मार देते हैं। तो इस प्रकार की इनकी स्टोरी थी। ये जर और रज की स्टोरी याद रखना है। जर का मतलब यहाँ धन से और रज का, रज का मतलब यहाँ धन से है, और जर, जर, जर का मतलब है मट्टी से, जर, जर से याद रख सकते हो, जंग से, जंग मतलब कूड़ा यानी कि मिट्टी, ठीक है। तो वो जर को उठा के कहते हैं, झाड़ते हुए ऐसे हाथ को ऊपर करते हुए कि मेरे पास तो ये जर है, तुझे चाहिए तो ले जा। वो अपने उसको बादशाह को बता देते हैं, बादशाह के उनका कत्ल कर देता है। तो इस प्रकार से ये रही घनानंद की स्टोरी। अब यहाँ पर ज़रा देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि अर्थात सुजान के प्रति मैं बहुत अनुरुक्त हो गया हूँ। विशेष भाव देखें इस पद का तो वो क्या, नायिका के अनुपम, अनुपम सौंदर्य का वर्णन हुआ है। नायिका का जो अनुपम है, नायिका कौन है यहाँ पर, हीरोइन का रोल किसने निभाया है, यहाँ पर निभाया है सुजान, ठीक है, जो नर्तकी हैं उन्होंने। सेकंड विशेष है, अपूर्व सौंदर्य को देखकर आंख नत हो जाती हैं और पुनः देखकर देखने पर उसका रूप नवीन सा दिखाई पड़ने लगता है। ये अपूर्व सौंदर्य है कि मतलब कि ऐसा सोचनी है कि विचार करो तो भाई बहुत ज़्यादा हमें ऐसा लगेगा कि ये भी रियलिटी में होता है, कि मतलब कि जितना हम जितनी बार रोज़ रोज़ देखेंगे उतनी बार वो नया सा देखने के लिए मिलेगा, तो अपूर्व है।
यहाँ पर देखिए तीसरा विशेष है छंद सवैया है, आपको पता होगा। श्रृंगार रस की प्रधानता देखने के लिए मिली है क्योंकि सुजान की श्रृंगारता का वर्णन कर रहे हैं कवि घनानंद। पांचवा पॉइंट है इसमें अनुप्रास, पुनरोक्ति, विरोधाभास तथा उदाहरण अलंकार इसमें प्रमुख हैं। ब्रजभाषा का प्रयोग इसमें हुआ है। ठीक है, देखिए आपका दूसरा पद है, इसकी तरफ जरा देख लेते हैं, दिख रहा होगा आपको दूसरा पद। यहाँ पर है साम घटा लिपटी थिर बीज के सोह, अमावस अंक उजायरी, घूम के पुंज में ज्वाल की मालसी, पे द्रग शीतलता सुखकारी, के छवि छाय सिंगार निहारी, सुजान तिया तन दीपती प्यारी, कैसी फवी घनानंद चौपनी सो पिहिरी, चुनी सावरी सारी। जरा एक बार दोबारा देखते हैं पद को। साम गठा लिपटी थिर बीज की सोहे, अमावस अंक उजायरी, घूम के पुंज में ज्वाल की मालसी, पे द्रग शीतलता सुखकारी, के छवि छायो सिंगार निहारी, सुजान तिया तन दीपत प्यारी, दीपति प्यारी, कैसे फवी घनानंद चौपनी सो पिहरी, चुनी सावरी सारी। तो ये पद है, इसका व्याख्या आप देखते हैं। तो देखिए इसका व्याख्या भाव मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि दो लाइन शुरू की और दो लाइन एंड की लिखनी है जब भी उत्तर लिखो। तो शब्दार्थ देख लेते हैं, इसमें शब्द आए हैं। देखिए देखिए ध्यान रखना भाई, जब सप्रसंग व्याख्या करने के लिए आती है ना तो वहाँ पे ऊपर वाला जो पद है जो डार्क ब्लैक में इतना पद दे रखा होता है, सारी चीज़ आपको खुद लिखनी पड़ती है, जब ही तो नंबर मिलेंगे, ऐसे थोड़ी मिल जाएंगे। इसलिए पद की पहचान करनी बेहद ज़रूरी है। पद की पहचान जो है तुम उसके शब्दों से कर सकते हो, इसलिए शब्दों से करने कैसे रख सकते हो, शब्दों को पहचान कैसे शब्द पहचान सकते हो पेपर में, कि उसके लिए तुम शब्दार्थ को याद करना सीखो। जैसे धूम के पुंज है, धूम के पुंज इसमें कहाँ लिखा है देखिए, सेकंड लाइन का फर्स्ट वर्ड है धूम के पुंज, ठीक है, फर्स्ट मतलब कि शब्द हैं धूम के पुंज, सेकंड लाइन। तो धूम के पुंज का मतलब क्या होता है? धूम के पुंज का मतलब होता है धुएं के समूह में, यानी कि धुएं का जो ग्रुप होता है उसके समूह में। जब तुम ऐसे याद रखो कि, कि भाई यहाँ पर एक शब्द आ गया धूम के पुंज, अब मैं आपको इसकी व्याख्या बताऊंगा तो उसकी व्याख्या के माध्यम से आप पूरी स्टोरी क्रिएट कर लोगे जब पेपर में लिखोगे तो। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर वीर है, ठीक है, वीर का मतलब भाई है, ठीक है, आपने देखा होगा सिख धर्म में ज़्यादा बोलते हैं वीर।
वीर का मतलब भाई, पौन का मतलब है पवन, लीर का मतलब है बीड़ा उठाने वाला, तिहारिये का मतलब है तुम्हारी, सुजान का मतलब घनानंद की प्रेमिका का नाम है, संकोच का मतलब संकोच करना, सहारिये का मतलब सहारा दीजिए, बावरी, बावरी का मतलब है प्रेम में पागल। ठीक है, आपने गाना भी सुना होगा बावरी शब्द का जिसमें यूज करा गया है, प्रेम में पागल। हारिये का मतलब है हारना, श्याम का मतलब है साममल रंग, ठीक है, जिससे शाम का रंग है ऐसा। सोहे का मतलब है सुशोभित होना, अंक का मतलब है शरीर, धूम का मतलब है उल्लासपूर्ण, चहल का मतलब है पहल, ज्वाला का मतलब अग्नि। तो ये हैं शब्दार्थ। अब यहाँ पर देखिए हम इसका प्रसंग भाव देख लेते हैं। तो देखिए प्रसंग भाव क्या कहता है। प्रसंग भाव में यहाँ पे लिख रहा है कि प्रस्तुत छंद के रचयिता कवि घनानंद हैं, आपको पता ही होगा। देखिए घनानंद के प्रमुख प्रमुख जो कृतियां हैं वो कौन कौन सी हैं, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। ठीक है, जैसे मैं आपको बताऊं, सुजान सागर, भ्रलीला, रसकेली वल्ली, सुजान लता, इश्कलता, तो ये जो हैं आपकी घनानंद की कृतियां हैं। सुजान सागर, भ्रलीला, इश्कलता, तो ये सारी सुजान के ही प्रेम में घनानंद ने अपने ग्रंथों में उतार दिया है। इसका प्रसंग भाव आपने कुछ देखा। इस छंद में कवि ने नायिका के रूप सौंदर्य का वर्णन किया है। कवि ने नायिका को काली साड़ी पहने देखा। कवि ने मतलब घनानंद ने जो नायिका है सुजान, उसको ब्लैक साड़ी यानी कि साड़ी पहने हुए देखा है और वह उस पर मोहित हो गया, मोह हो गया है। किसका? घनानंद का। किसके ऊपर? सुजान के ऊपर। अब यहाँ पर व्याख्या भाव जरा देख लेते हैं। देखिए इस पद का व्याख्या भाव क्या है, वो है रूप सौंदर्य का वर्णन करने में कवि घनानंद का कोई सानी नहीं है। मतलब उसका, उनकी कोई टकरा टक्कर नहीं ले सकता घनानंद की सौंदर्य वर्णन करने में, इसलिए इन्हें श्रृंगार रस, श्रृंगार रस का मूर्ति कहा जाता है। जितने भी रस हैं, जितने भी रस हैं हमारे व्याकरण में, काव्यों में, उन्हें घनानंद को जिस प्रकार से उन्होंने रचा है अपने ग्रंथों में, कहते हैं कि इस तरह से तो कोई सामान्य व्यक्ति नहीं रख सकता। तो घनानंद का कोई सानी नहीं। नायिका को काली साड़ी देखकर घनानंद मोहित हो जाते हैं, यानी कि लगाव हो जाता है, मोह हो जाता है, उनसे प्रेम हो जाता है। घटा के बीच आकाश में बिजली चमक रही, घटा के बीच आकाश में बिजली चमक रही, अर्थात नायिका का शारीरिक सौंदर्य काली साड़ी में बहुत ही कांतिवान प्रतीत हो रहा है। अब एक तो काली साड़ी पहनने के ऊपर से वो सुंदर है, तो काफ़ी ज़्यादा एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि जैसे रात में हमारे चांद निकल आता है तो इस प्रकार का मूर्त दिख रही है घनानंद को। नायिका का रूप काली साड़ी पहनकर अमावस की रात्रि में खिली हुई चांदनी के समान उज्जवल दिखाई दे रही है। यानी कि नायिका की की जो साड़ी है वो जो उसने पहनी है वो इस प्रकार से दिखाई दे रही है, मानो कि भाई अमावस की रात्रि में जो चांदनी है वो आ गई हो। यानी कि एक काली साड़ी है वो रात्र का वो है और उसका जो चेहरा है, उसका जो सौंदर्य है वो लग रहा है कि रात्रि में चांदनी उज्जवल दिखाई दी गई। वह धुएं के समूह में उठने वाली ज्वाला के समान दिखाई दे रही है, यानी कि जैसे धुएं में आग उठ रही है, किंतु आंखों की शीतलता और सुख देने वाली है। आंखों की जो शीतलता मिल रही है घनानंद को वो क्या है, सुख दे रही है, एक हैप्पीनेस दे रही है घनानंद को। सुजान इस श्रृंगार में बहुत ही सुंदर सुशोभित हो रही है। सुजान जो है अपने श्रृंगार में, अपने मतलब कि फैशन में बहुत ही सुंदर सुशोभित लग रही है। उसका सुंदर स्त्री तन, मतलब कि जो सुजान है उनका स्त्री जो तन है, उनकी जो बॉडी है वो सुंदरता के कारण काफ़ी ज़्यादा चमक लिए हुए है। घनानंद कहते हैं कि सुजान ने चुनकर जो सांवरी साड़ी पहनी है, यानी कि सुजान जो प्रेमिका है घनानंद की, उनके लिए सुजान को कह रहे हैं कि सुजान ने जो चुनकर सांवरी साड़ी पहनी है वह उसके रूप सौंदर्य पर बहुत ही आकर्षक लग रही है। वो वह जो है सुजान के शरीर पर, सुजान के सौंदर्य पर बहुत ही आकर्षक लग रही है, बहुत ही अट्रैक्टिव लग रही है। सांवरी साड़ी ने सुजान के गोरे शरीर को अधिक कांतिमान कर दिया है। ठीक है, काली साड़ी ऊपर से गोरा शरीर, तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन जम जाता है। अब यहाँ पर देखिए विशेष पक्ष क्या है इस पद का, जरा देख लेते हैं। इसमें है सुजान के अद्भुत आकर्षक सौंदर्य का वर्णन हुआ, ये तो आप हर जगह लिख सकते हो। काली साड़ी सुजान के गोरे शरीर की सुंदरता को बढ़ा रही है, काली साड़ी का जो गुण है वो सुजान की और सुंदरता को बढ़ा रही है। अनुप्रास, उपमा, उपमा अलंकार का इसमें है कि उपमा दी गई थी, अभी हमने देखा कि अमावस्या की रात में चांदनी आ गई हो, ठीक है, उपमा अलंकार का है। सवैया छंद है, श्रृंगार रस की प्रधानता है, ब्रजभाषा का प्रयोग है, ये तो विशेष है। I hope कि आप हर जगह विशेष ये लिख सकते हो, अलंकार वगैरह का थोड़ा ध्यान रखते हुए। अब यहाँ पर देखिए हम तीसरा पद पढ़ते हैं, सोलह बटे तीन आपको दिख रहा होगा, कोने में लिखा हुआ है। अब यहाँ पर हम इस वाले पद का भी अध्ययन कर लेते हैं।
यहाँ पे लिखा हुआ है, अरे वीर पौन तेरे सबे और गौन, बीरी तो सो और कौन, मने डर को ही बानी दे जगत के प्राण, ओछे बड़े सो समान घन आनंद निधान, सुखदान दुखायनी दे जान उजायरी, गुण भारे अंत मोही प्यारे, अब हे अमोही बैठे पाठी पछ पहचानी है पहचानी दे, बिरही बिथा की मूरी, आंखिन में राखो पूरी, धुरी तिनी प्यानी की हा हा नु नेकू आनी दे। ठीक है, काफ़ी अच्छा पद है। एक बार जरा दोबारा देखते हैं। यहाँ पे लिखा है, अरे वीर पौन तेरो सबे और गौन बीरी, तो सो और कौन, मैंने डर को ही बानी दे, जगत के प्राण ओछे बड़े सो समान घन आनंद निधान, सुखदान दुखाइनी दे, जन उजियारी गुण भारे अंत मोही प्यारे, अब हे अमोही बैठ पीठ पहचानी दे, विरह बिथा की मूरी आंखिन में राखो पूरी, धुरी तनी प्यानी की हा हा नू को आनी दे। तो ये काफ़ी अच्छा पद है। इसका व्याख्या आप आखिरकार देखते हैं। तो वही है पहले की तरह करना, एरे वीर पौन शुरू के शब्द और आनी दो डेड डेड डैश बीच में। तो तीसरा पद है, इसके शब्दार्थ हैं। देखिए ड्रग आंख, ड्रग का मतलब है आंखें, यहाँ पे एक शब्द आया है ड्रग, ड्रग का मतलब है आंखें, द्रग। निहारी का मतलब देखना, फवी का मतलब अच्छे लगना, और यहाँ पे चोपनी, चोपनी का मतलब उमंग, वीर का मतलब है भाई, और पौन का मतलब है पवन, और गोन का मतलब है गमन, और आन आ, आना जाना। बीरी का मतलब बीड़ा उठाने वाला, यहाँ पर डरकोई है, डरकोई का मतलब ढलने वाली आदत, उजियारे का मतलब उजाले, अच्छे यहाँ पर है अंत का मतलब है अन्यत्र, पीठी दे का मतलब है पीठ मोड़कर, मूरी का मतलब है जड़ी बूटी, और धुरी का मतलब है धूल, और तिन पायन की का मतलब है उनके पैर की। अब यहाँ पर प्रसंग भाव देख लेते हैं, इसका क्या है प्रसंग भाव। देखिए यहाँ पर प्रसंग भाव है इसका कि प्रस्तुत छंद के रचयिता कवि घनानंद हैं, ये आपको पता ही है। घनानंद स्वच्छंद काव्यधारा के आधार स्तंभ हैं। इन्होंने अपने काव्य में स्वच्छंद प्रेम के गीत गाए हैं। अपने व्यक्तिगत जीवन में इन्होंने जो कुछ देखा है, जो कुछ भोगा, उसी को अपने काव्य में वर्णित किया है।
इस छंद में कवि पवन से प्रार्थना करते हैं। कवि जो हैं, कवि घनानंद, वो हवा से प्रार्थना करते हैं कि पवन उस विरही प्रेमी पर कृपा करे, उसके प्रिय के चरणों की थोड़ी सी धूल लेकर आए। मतलब कि उसके प्रिय प्रिय के चरण, जो उसके चरण हैं सुजान के, उसकी थोड़ी सी धूल लेकर आए। इसलिए वह पवन की प्रशंसा करता है, इसलिए वो हवा की क्या कर रहा है, प्रशंसा कर रहा है। हैप्पीनेस है अपने मन में ही घनानंद कि जो जहाँ पर सुजान है उसके चरणों की मट्टी उड़कर जो है मेरे पास लिया, इसलिए वो पवन की प्रशंसा कर रहे हैं। यहाँ पर व्याख्या भाव जरा देख लेते हैं। यहाँ पर व्याख्या भाव है इसका। विरही प्रेमी कवि कहते हैं, जो विरह के मारे हैं घनानंद सुजान के कारण, तो कवि कहते हैं कि हे भाई पवन, हे भाई पवन, तुम्हारा आना जाना तो सभी दिशाओं में रहता है। मतलब कि पवन, तुम्हारा आना जाना तो सभी दिशाओं में रहता है, अर्थात तुम वहाँ भी जा सकते हो जहाँ मेरे प्रियतम निवास करते हैं। यानी कि घनानंद कह रहे हैं तुम वहाँ भी जा सकते हो जहाँ सुजान निवास करती है, जहाँ पे बसती है वो। तुम्हारे समान इस संसार में कोई और व्यक्ति नहीं है जो इस कठिन कार्य को पूरा कर सके, जो इस हार्ड वर्क को पूरा कर सके। कि हे पवन, तू अपने मन को आदत डाल दे जिससे कि दूसरे को दुखी देखकर उनका दुख दूर करने का प्रयास करे। अपने अंदर आदत डाल ले, हवा से कह रहे हैं कि जिससे कोई दूसरा दुखी व्यक्ति देखे तो वो सुखी हो जाए। हे वीर पवन, हे वीर का मतलब भाई, हे भाई पवन, तू संसार को प्राण देने वाला है, संसार की रक्षा करने वाला है। तेरी दृष्टि में छोटे बड़े सब समान हैं। तू संसार भर को अत्यधिक आनंद प्रदान करने वाला है। अतः हे पवन, तू मुझ जैसा, मुझ जैसे दुखिए का दुख दूर कर सुख प्रदान कर, अर्थात तू मेरे भी एक काम कर दे। यानी कि कहते हैं कि इस संसार भर का अत्यधिक आनंद प्रदान करने वाला है, अतः पवन तू, यानी कि पवन भाई, तू मेरी दुखिया मतलब कि मेरे दुखों को भी एक सुख प्रदान कर, अर्थात तू मेरा भी एक काम कर दे। घनानंद कह रहे हैं मेरे प्रियतम सुजान बहुत गुणवान और अत्यधिक कांतिमान है। मेरी प्रियतम सुजान जो है वो कैसी है, वो गुणवान अत्यधिक कांतिमान है। उन्हें मुझसे अब तक बड़ा प्रेम था, मतलब अब तक काफ़ी ज़्यादा प्रेम था, लेकिन अब मेरे प्रति निर्मोही हो गई है, मतलब कि मेरे प्रति जो है अब क्या बेवफाई हो गई हैं।
मुझे भुलाकर ना जान जाने कहाँ जाकर बैठ गई हैं, मुझे भुलाकर ना जाने कहाँ बैठ गई हैं। अतः तू जान कर, मतलब कि तू जान कर, अब हवा यानी कि पवन को बता दिया घनानंद ने। पवन को जब बता दिया तो कह रहे हैं कि तू ने अब जान लिया तो उसके चरणों की धूल लाकर मुझे दे दे। मतलब कि जो सुजान है उसके जो चरण हैं, उसके चरणों की, उसके प्रिय चरणों की धूल लाकर मुझे दे दे, मेरी विरह वेदना की पीड़ा को दूर कर। मैं उसकी तड़फ में जो मर रहा हूँ, मेरी जो वेदना मेरे अंदर हो रही है उसकी चाहत में सुजान की, वो मेरी पीड़ा जो है हर जाएगी, दूर हो जाएगी। संजीवनी बूटी के समान है उसके चरण की मिट्टी मेरे लिए। इतनी रिक्वेस्ट कर रहे हैं पवन से वो घनानंद। तो देख सकते हो किस प्रकार से सौंदर्य का वर्णन करा गया है, किस प्रकार से श्रृंगारता का वर्णन किया गया है सुजान का यहाँ पर। खास ऐसा किसी और उसमें देखने के लिए नहीं मिलता। देखिए मैं आपको बता दूं, घनानंद की लव पोएम्स के नाम से अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी वगैरह में बहुत इनकी किताबें बिकती हैं जो अंग्रेजी में छपी पड़ी हैं। लव पोएम्स के नाम से इनका ग्रंथ है अंग्रेजी में, जो विदेशी राइटरों ने लिखा है हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करके। अब यहाँ पर देखिए, संजीवनी बूटी के समान उसके पांव की धूल को अपनी आंखों में अंजन की भांति, यानी कि जो संजीवनी बूटी के समान जो धूल लाएंगे वो पवन, पवन जो धूल लाए लाएगा भाई भाई तो जो धूल लाएगा प्रियतम के चरणों से, उस धूल को मैं अपनी आंखों में अंजन के भांति, अंजन मतलब कि आंखों में एक कली के भांति, एक सौंदर्यता के भांति कि मुझे अच्छा लगेगा, अंजन की तरह उसे लगाना चाहता हूँ उस मिट्टी को। इसलिए तू मुझे, यानी कि तू का मतलब किससे, पवन से, इसलिए पवन मुझे उसके, उसके का मतलब सुजान से, सुजान की चरणों की धूली, धूली मतलब कि धूल ला दे, ऐसा करने से मेरी भय वेदना कुछ कम हो सकेगी। ठीक है, तो देख सकते हो कितनी गहराई की विरह की वेदना का वर्णन कर रहे हैं कवि घनानंद। यहाँ पर विशेष पक्ष इसका देखें तो विशेष पक्ष क्या है, देखिए जरा। घनानंद का यह कवित्त दूत परंपरा का द्योतक है। दूत परंपरा, दूत की, दूत के रूप में कौन आए हैं वहां पर, पवन। ठीक है, पवन कहते हैं ना कि हे वीर, हे वीर पवन, हे वीर, वीर का मतलब भाई, हे भाई पवन, तो दूत के रूप में भूमिका निभा रहे हैं जो सुजान के लिए काम, घनानंद के लिए काम करेंगे। सुजान के यहाँ से वो चरण की मिट्टी लाने के लिए कह रहे हैं। इसमें पवन को दूत बनाकर भेजा गया है, उससे अपने प्रिय के चरणों की धूल को लाने का आग्रह किया है।
पीठ देना मुहावरे का प्रयोग हुआ है, पीठ देना। इसमें कवित्त छंद का प्रयोग हुआ है, ध्यान रखना। सब ऊपर वाले में सवैया छंद था, यहाँ कवित्त छंद है। अनुप्रास, यमक, रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है, ब्रजभाषा का प्रयोग है। ब्रजभाषा हमेशा लिख देना, ठीक है। देखिए अगला पद देखें, जो चौथा पद है इसका, पर काजही देह को धरी फ्री परजन्य जथारथ है दर्शो, निधि नीर सुधा के सम्मान करो सभई विधा सभई विधि सज्जनता सरसो, घनानंद जीवक दायक हो कुछु मेरिया पीर हिये परसो, कुबहू बा विसासी सुजान के आंगन में अंशुबान ही ले बरसो। एक बार इस पद को जरा दोबारा देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा है, पर काजई देह को धरी फ्री परजन्य जथारथ हे दर्शो, निधि नीर सुधा के सम्मान करो सभई विधि सज्जनता सरसो, घनानंद जीवक दायको हो कछु मारियो पीर हिये परसो, कभू बा विसासी सुजान के आंगन मो अंशुवान ही ले बरसो। अट्ठारह बटे चार चौथा आपका ये पद है, कवित्त है। इसका व्याख्या आप देखते हैं हम चौथे काव्य का। देखिए इसमें शब्दार्थ हैं, तो इसमें पहला शब्द आया है पर काजही। पर काजही का मतलब है दूसरे के काम के लिए, दूसरों के काम के लिए। यहाँ पर एक शब्द है देह, ठीक है, देह का मतलब शरीर है, सबको पता होगा। एक शब्द आया है धारी। धारी का मतलब धारी फिरो, सॉरी धारी फिरो का मतलब है धारण करके इधर उधर फिरना। हम कोई चीज़ जब धारण कर लेते हैं तो इधर उधर फिरते हैं उसके लिए। यहाँ पर एक शब्द है परजन्य। क्या शब्द है यहाँ पर एक? परजन्य। परजन्य का मतलब है दूर, जिनका दूसरों के लिए जन्म हुआ हो, उसका मतलब होता है परजन्य। यहाँ पर है जथारथ। जथारथ का मतलब है यथार्थ से, यथार्थ। दर्शो, दर्शो का मतलब है यहाँ किससे? दिखाई दो से। निधि नीर का मतलब है, निधि नीर सेकंड लाइन है, निधि नीर का मतलब है समुद्र का जल। सुधा, सुधा सेकंड लाइन का थर्ड वर्ड है सुधा। सुधा का मतलब है अमृत। सरसों दर्शाते रहो, इसका मतलब है, ठीक है, सरसों का मतलब क्या है? दर्शाते रहो, कि हमें सो करते रहो। घनानंद का मतलब है आनंद रूपी बादल, ठीक है। देखिए घनानंद यहाँ पर अपने आप में कवि भी हैं, और घनानंद का मतलब किससे? आनंद रूपी बादल से। जीवन का मतलब, जीवनदायक का मतलब है जल देने वाला, जीवनदायक यानी कि जल देने वाला। मेरियो, मेरियो का मतलब है मेरी भी, मेरियो।
मेरियो का मतलब है मेरी भी, पीर का मतलब है पीड़ा, हिये का मतलब है हृदय से, हृदय में, परसों का मतलब है स्पर्श करना यानी कि टच करना, कभू का मतलब है कभी, और विश्वासी का मतलब है विश्वासघाती, बा का मतलब है उन, और ले का मतलब है ले जाकर। तो ये कुछ आपके शब्दार्थ थे। काफ़ी अच्छा पद है। इसका प्रसंग भाव देख लेते हैं। देखिए इसके प्रसंग भाव में लिखा है कि प्रस्तुत छंद रचयिता कवि घनानंद है। घनानंद स्वच्छंद काव्यधारा के आधार स्तंभ कवि हैं, आपको पता है। इन्होंने अपने काव्य में स्वच्छंद प्रेम के गीत गाए हैं। अपने व्यक्तिगत जीवन में इन्होंने जो कुछ देखा, जो कुछ भोगा, उसे अपने काव्य में इन्होंने वर्णित किया है। ठीक है, रियलिटी अपने इन्होंने काव्य में अपनी व्यक्त की है। इस छंद में कवि ने प्रकृति की चेतना सत्ता के रूप में स्वीकार करके, यानी कि प्रकृति की जो चेतना है उसे सत्ता के रूप में एक्सेप्ट करा है, उससे अपनी व्यथा की कहानी की है, मतलब कि जो उनके साथ कहानी घटित हुई है उसको प्रकट करा है प्रकृति के समक्ष। कवि ने मेघों से अनुरोध करता है, कवि जो है मेघ यानी कि बादलों से अनुरोध कर रहा है, अनुरोध करते हैं कवि घनानंद कि वे कवि के आंसुओं को ले जाकर, कवि जो है मतलब घनानंद के जो आंसू हैं उन आंसुओं को ले जाकर प्रिय सुजान यानी कि जो प्रेमिका है घनानंद की सुजान, सुजान के आंगन में बरसा दो। यानी कि जो घनानंद जो रो रो कर जो आंसू उन्होंने इकट्ठे कर दिए हैं उन आंसुओं को प्रिय सुजान यानी कि जो मेरी प्रेमिका है सुजान, उस सुजान के आंगन में बरसा दो ताकि प्रिय को ये विश्वास हो जाए, यानी कि प्रिय का मतलब जिसे मैं चाहता हूँ उसको विश्वास हो जाए कि कभी उसके विरह में आंसू भी बहा रहे हैं। उसे एहसास हो जाए सुजान को कि उसकी वेदना में, उसकी तन्हाई में कभी घनानंद जो है वो आंसू बहा रहे हैं। तो ये था इसका प्रसंग भाव। इसका व्याख्या देख लेते हैं। देखिए व्याख्या इसकी, कवि कहते हैं कि हे मेघो तुम्हारा नाम पर्जन्य है। कवि कहता है हे मेघो यानी कि हे बादल तुम्हारा नाम पर्जन्य है। अर्थात देख सकते हो कि मतलब किस प्रकार से प्रकृति को अपने रूप में ढाल लिया, प्रेम के प्रति कितने सुंदरता का, कितने सौंदर्य का वर्णन किया है। प्रकृति को भी इस प्रकार से अपने साथ एक्सेप्ट कर लिया, हर चीज इन्हें प्रेम नजर आ रहा है, हर चीज में इन्हें। तुम्हारे नाम पर्जन्य है अर्थात तुम्हारे नाम ही दूसरे की सेवा के लिए हुआ।
कवि मेघों से कहते हैं, बादलों से, कि तुम्हारा नाम पर्जन्य है और तुम्हारा नाम ही दूसरों की सेवा के लिए हुआ है। तुम्हारा जो नाम है वो किसके लिए हुआ है? दूसरों की सेवा करने के लिए हुआ है तुम्हारा नाम। तो तुम अपने इस शरीर को दूसरों की सेवा के लिए धारण किए हुए हो, मतलब कि तुमने जो बादल का जो ये शरीर लिया है ये दूसरों के लिए धारण किया है। इधर उधर घूमते हो, अपना नाम पर्जन्य सार्थक करते हो, मतलब कि इधर उधर घूमते रहते हैं बादल और अपना नाम पर्जन्य सार्थक करते हैं। तुम सागर के खारे जल को अपने साथ उड़ाकर उसे वर्षा के रूप में बरसाकर अमृत के रूप में बदल देते हो। यानी कि यहाँ पर बादल को, बादल बादल की सुंदरता का वर्णन करते हुए घनानंद कह रहे हैं कि बादलों को, मेघों को, कि तुम सागर के जो खारे जल होता है सागर का, उस खारे जल को उड़ाकर उसे वर्षा में तब्दील कर देते हो और अमृत पानी बरसा देते हो, बरसात कर देते हो। इस प्रकार तुम हर प्रकार से अपनी सज्जनता का प्रचार करते हो, अपनी सज्जनता का प्रचार करते हो। अब देखिए किस प्रकार से उन्होंने प्रकृति का सौंदर्यता का वर्णन किया। उसके बाद फिर ये धीरे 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 उसको अपनी सुजान के पास तक ले आते हैं। सज्जनता का प्रचार करते हो। कवि घनानंद कहते हैं कि हे आनंद के घन, मतलब कि हे मेघ बादल, हे मतलब कि परिवर्तनशील बादल, तुम जगत को जीवन देने वाले हो। तुम जगत को क्या हो, लाइफ देते हो, जीवन देते हो। अर्थात यह संसार तुमसे ही जीवन पाता है। यदि जल ना बरसे तो सब कुछ नष्ट हो जाए, इसलिए तुम मेरी पीड़ा को समझो। यदि जल नहीं बरसे तो सब कुछ नष्ट हो जाएगा, इसलिए तुम मेरी पीड़ा को समझो। बादलों से कह रहे हैं घनानंद। और कभी मेरे आंसुओं को ले जाकर उस विश्वासघाती, यानी कि उस बेवफा प्रियतम सुजान, मेरी प्रेमिका, मेरी लवर के उस आंगन में, ठीक है, उसके आंगन में बरसा दो। मेरे आंसुओं को ले जाकर जब तुम सागर के पानी को अपने साथ ले जाकर बरसात कर देते हो, तो मेरे आंसुओं को ले जाओ, मेरे भर भर के जो आंसू आ रहे हैं, मेरी जो प्रेमतम है, मेरी जो लवर सुजान है, उस मेरी लवर सुजान के आंगन में मेरे उन आंसुओं को बरसा दो, जिससे उसको भी यह भाव हो जाए कि किस तरह से उसका प्रियतम जो उससे प्यार करता है वो तड़फ रहा है, उसकी भ्रम की वेदना में मरा जा रहा है। इसका भाव यह है कि वर्षा का पानी मीठा होता है और ये आंसू खारे हैं। यदि मेघ इन आंसुओं को ज्यों का त्यों ले जाकर बरसा दे तो संभव है कि प्रियतम मेरे आंसुओं की बरसों वर्षा को पहचान कर इसे पहचान कर द्रवित हो जाए। द्रवित मतलब एक जो है ऐसा रूप ले ले जो वर्षा का रूप हो जाए, मेरे आंसुओं को इस प्रकार से समझ ले कि भाई हाँ, उसे लगे कि मेरे इस बरसात के कारण, मेरे कारण घनानंद किस प्रकार से भ्रह में पागल हो रहे हैं। तो यहाँ पर इसका विशेष पक्ष देख लेते हैं। इसका विशेष भाव क्या है? देखिए विशेष भाव है इसका, घनानंद के अंततः प्रकृति और बाह्य प्रकृति के सामंजस्य का प्रदर्शन किया है। ठीक है, घनानंद ने प्रकृति और बाह्य प्रकृति, प्रकृति और जो हमारा एक्सटर्नल नेचर है उसमें बैलेंस स्थापित करने का भी प्रदर्शन, एक व्यू प्रकट किया है। सेकंड पॉइंट है विशेष का, कवि ने प्रियतम सुजान को निशासी कहकर, यानी कि विश्वासघाती, एक विश्वासघाती कहकर अपनी आत्मवेदना पर प्रकाश डाला है, अपनी आत्मवेदना पर प्रकाश डाला है। कभू भी अंशुवाहनाई आदि शब्दों में व्यंजना की अभिव्यक्ति हुई, व्यंजना, ठीक है, अभिधा होती है, लक्षणा होती है, व्यंजना होती है। सबसे सिंपल अभिधा, बीच वाली लक्षणा और सबसे हार्ड व्यंजना। इस काव्य रचने रचने के तीन रूप होते हैं, अभिधा, लक्षणा, व्यंजना। तो ये यहाँ पे व्यंजना का रूप देखने के लिए मिला है। कभू भी अंशुवाहिनी, ये जो दो शब्द आए इतने खतरनाक शब्द हैं कि इनका अर्थ क्या होगा ये जानने में थोड़ी मुश्किल पैदा होती है, इसलिए व्यंजना की अभिव्यक्ति यहाँ पर देखने के लिए मिली है। अनुप्रास, उपमा, श्लेष अलंकार का प्रयोग किया गया है। वियोग श्रृंगार की अभिव्यक्ति है वियोग, एक तड़फ, सुजान की बेवफाई की घनानंद के अंदर। और छठा पॉइंट है ब्रजभाषा का प्रयोग इसके अंदर किया गया है। देखिए अगला पद देखें जो आपका पांचवा पद है, अति सूधो स्नेह को मार्ग है, जह नेकु साइनप बांक नहीं, तह सांचे चले ताजी आपन पो, झिझके कपटी जे निसाक नहीं। घनानंद प्यारे सुजान सुनो, इत अंक ते दूसरे आंक नहीं। तुम कौन सी पार्टी पढ़ो हो लला, मन लेहू पे देहू छटाक नहीं। एक बार इस पद को एक बार फिर देखते हैं। अति सूधो स्नेह के मार्ग है, जहां नेकु सायनप बांक नहीं, तह सांच चले ताजी आपन पे, झिझके कपाटी जे निशांक नहीं। घनानंद प्यारे सुजान सुनो, इत अक तो दूसरे आंक नहीं, तुम कौन सी पार्टी पढ़ो हो लला, मन लेहू पे देहू छटाक नहीं। तो ये आपका पांचवा कवित्त है, इसका व्याख्या आप देखते हैं। तो मैंने आपको बताया शुरू के दो शब्द, शुरू एंड के दो शब्द लिख के ऐसे कर देना है। पांचवा पद है आपका, शब्दार्थ देख लेते हैं। यहाँ पर देख शब्द आया है एक आपका सयानप। सयानप का मतलब है सियानापन, जिसके अंदर क्या आता है, या है ना सयानप एक शब्द आया है, फर्स्ट लाइन का लास्ट का वर्ड में आपको देखने के लिए मिल जाएगा सयानप। सयानप का मतलब है सयानापन यानी कि चतुराई। वांक, वांक एक शब्द है जो फर्स्ट लाइन का लास्ट शब्द है वांक। वांक का मतलब है टेढ़ापन, जिसके अंदर टेढ़ापन होता है, टेढ़ा व्यक्ति, एक सीधा व्यक्ति होता है, टेढ़ा व्यक्ति होता है। यहाँ पर एक शब्द आया है आपू, आपू नपो। आपू नपो का मतलब क्या है? आपू नपो का मतलब है अपनात्व, जब हमें अपनापन देखने के लिए देखना मिलता है, ठीक है। आपनो, आपन पो कह सकते हो आप इसे। ये देखिए आपको कहाँ देखने के मिले, मिलेगा, सेकंड लाइन को बिल्कुल बीचों बीच है, तजी के बाद चले तजी आपन पो, तो यहाँ पर इसी का ही मतलब है। आपन पो का मतलब अपनात्व, की जब अपनापन की बात होती है। झचके का मतलब है हिचकिच, हिचकिचते। झचके का मतलब क्या है? झचके जो सेकंड लाइन के बीच का ही शब्द है, ये भी हल्का। झिझके का मतलब है हिचकते हुए। निशांक का मतलब है जो लास्ट वर्ड है सेकंड लाइन का, निशांक का मतलब है निस्संक। पार्टी पड़े का मतलब पट्टी पड़े हो। शिक्षा प्राप्त करना। मन का मतलब हृदय, मन भर का मतलब छठ, हृदय कह लो, मनवार कह लो मन को। छटाक का मतलब है थोड़ा सा भी, छटाक, छटाक का मतलब है थोड़ा सा भी। वजन का मतलब सांचे, वो सॉरी छटाक का मतलब आप थोड़े सा भी वजन से भी ले सकते हो। सांचे का मतलब होता है सच्चे, ये है सांचे का मतलब। तो जो एक शब्द आया है यहाँ पर सांचे, सांचे का मतलब है सच्चे। अंक का मतलब है अंक, लेहू का मतलब है लेना, पीढ़ी का मतलब है पीठ देकर, और अमोही का मतलब है मोह रहित, यानी कि किसी से लगाव जब होता था उसके हम उससे अब लगाव नहीं हो रहा है क्योंकि ये रहित है। रहित का मतलब होता है नहीं, ए शब्द आ रहा है, ए का मतलब नहीं होता है, यानी कि हमें अब लगाव नहीं है। तिया का मतलब है स्त्री, थिर का मतलब है स्थिर, और बीज का मतलब है बिजली। तो ये थे इसके शब्दार्थ। प्रसंग भावार्थ देखते हैं इसका क्या है। तो देखिए इसका प्रसंग भाव है, प्रस्तुत छंद के रचयिता कवि घनानंद हैं। घनानंद स्वच्छंद काव्य धारा के आधार स्तंभ हैं। इन्होंने अपने काव्य में स्वच्छंद प्रेम के गीत गाए हैं।
अपने व्यक्तिगत जीवन में इन्होंने जो कुछ देखा है, जो कुछ भोगा है, उसे अपने काव्य में इन्होंने वर्णित किया है। यहाँ प्रेम मार्ग की सरलता, निश्चलता का वर्णन किया है कि किस प्रकार से प्रेम की मार्ग हम, प्रेम की जो मार्ग होता है उसमें सक्सेस की तरफ एक पॉजिटिविटी होती है तो एक तरफ नेगेटिविटी, यानी कि एक तरफ निश्चलता होती है तो एक तरफ सरलता भी होती है कि बड़ी जल्दी हो जाता है, पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती हैं उस कंडीशन में कि जब जैसे सुजान नहीं मिली घनानंद को, तो इस कंडीशन में इन्होंने उसकी बेवफाई के कारण जितने सारे ग्रंथ लिख डाले। निश्चल निश्चलता का वर्णन किया है। कभी अपनी निष्ठुर प्रेयसी का उपालंब देते हैं, कभी अपनी कवि जो घनानंद हैं वो अपनी निष्ठुर प्रेयसी जिससे प्रेम करते हैं, जो निष्ठुर हैं, उसका उपालंब देते हैं कि उसका मन तो एक निष्ठ भाव से उसका प्रेयसी हो गया है। जो उसका मन है, उसका मन अब उसको खुद को प्यार करने लगा है, एक निष्ठ भाव का प्रेयसी हो गया है कि बस एक ही तरफ ध्यान देना है कि अब मैं जो हूँ घनानंद की तरफ नहीं ध्यान दूंगी तो नहीं ध्यान दूंगी, एक ही कह रहा है मन, दूसरी तरफ नहीं जा रहा कि हाँ ध्यान दे भी लूँ। लेकिन उसने अभी तक अपने सौंदर्य की एक झलक भी नहीं दिखाई कि हाँ भाई घनानंद के लिए कुछ कर लूँ, घनानंद जब मेरे लिए इतना परेशान हो रहा है तो। तो आप देख रहे हो घनानंद ने किस प्रकार से एक विरह का वर्णन, एक वेदना का वर्णन, ठीक है, आज के ज़माने में की जो रियलिटी होती है जब प्रेम के कारण, तो वो भी इसमें आपको देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि इनकी कविताएं जो हैं इंग्लिश में देश विदेशों में बहुत छपी पड़ी हैं। आप बनना गूगल पे सर्च करना, लव पोएम्स के नाम से इनकी बुक है। इसका व्याख्या भाव देखते हैं जरा। व्याख्या भाव देखिए, व्याख्या भाव है इसका। कवि घनानंद अपने प्रिय को प्रेम मार्ग की शिक्षा देते हुए कहते हैं, कवि घनानंद अपने प्रिय को यानी कि सुजान को प्रेम मार्ग की शिक्षा, यानी कि लव वे जो है, लव का जो मार्ग जो है, उसकी एजुकेशन देते हुए कहते हैं कि हे प्रिय, हे लवर, लव मार्ग अत्यंत आसान और सीधा है। कि जो लव वे है, जो प्रेम का मार्ग है, वो अत्यंत सरल और सीधा है। इसमें टेढ़ापन अर्थात चतुराई के लिए कोई स्थान नहीं है, क्योंकि चतुराऊ चतुराई से चलने वाला प्रेम के मार्ग पर चलने में सफल नहीं हो सकता। अगर चतुराई से चलोगे तो तुम अपने प्रेम को, अपने प्यार को नहीं प्राप्त कर पाओगे, तड़प तड़प के मर जाओगे। प्रेम का मार्ग सच्चे लोगों के लिए है। बहुत ही गहराई की बात कही है। भय वेदना, एक प्रेम के प्रति जो आस्था है सुजान के लिए किस प्रकार की झलकती है घनानंद की अंदर, वो आप देख सकते हो।
जो अपना अहम भाव त्याग कर इस मार्ग पर चलते हैं और अपना सर्वस्व न्योछावर कर देते हैं, जिनके हृदय में थोड़ा सा भी छल कपट है, वे इस मार्ग पर निडर होकर नहीं चल पाते, यानी कि बिना डरे नहीं चल पाएंगे अगर उनके अंदर वो थोड़े भी झिझक झिझकेंगे इसको लेकर। कवि कहते हैं कि हे सुजान, सच्चा प्रेमी, सच्चा लवर तो वह होता है जो प्रेम मार्ग पर सीधी रेखा की तरह चल पड़ता है, इधर उधर नहीं देखता, यानी कि इधर उधर नहीं भटकता है अपनी आंखों से किसी और को, एक से चाह तो ही बस बहुत है। अपने मार्ग से विचलित नहीं होता है, वह ही इस मार्ग पर बिना किसी असुविधा के बढ़ सकता है। वह जो ना तो इधर उधर देखे ना कहीं और भटके, वही इस मार्ग में सफल हो सकता है, वही आगे बढ़ सकता है। अपने प्रेम की एक निष्ठता को निरूपित करते हुए कवि कहते हैं कि घन आनंद को, घन आनंद को, अर्थात अत्यधिक जब आनंद को, अत्यधिक आनंद को देने वाले प्रियतम सुजान सुनो। मतलब कि सुजान तुम इतना आनंद देती हो, इतना आनंद देती हो, सुजान मेरी प्रियतम सुनो, मेरे मन में केवल तुम्हारे प्रति अनन्य प्रेम और निष्ठा है, यानी कि एक अद्भुत प्रेम जो व्यक्त नहीं किया जा सकता, ऐसा प्रेम और निष्ठा है। मेरे हृदय पर केवल तुम्हारे प्रेम की ही छाप है। मैंने तुम्हारी, तुम्हारे सिवा किसी और से प्रेम किया ही नहीं है, नहीं किया है, जिसकी छाप मेरे हृदय पर पड़ती है। मेरे लिए तो प्रियतम के रूप में केवल तुम्हारा अस्तित्व है। मेरा, मेरे अंदर तो प्रियतम के रूप में, यानी कि अपने लवर के रूप में मैं तुम्हें देखता हूँ, मानता हूँ, उसका केवल अस्तित्व है अब मेरे पास। तो मैं आज तक यह समझ नहीं सका हूँ कि निष्ठुर और निर्दयी, यानी कि जि, जिस पर जो जिस पर जो कोई दया नहीं करता वो निर्दयी, निष्ठुर। प्रिय, तुमने किस पाठशाला से शिक्षा ग्रहण की है? मतलब कि भाई एक तरफ तो घनानंद कह रहे हैं कि जो प्रेम का, लव का जो मार्ग है वो एकदम सीधा है, पर तुम चतुराई दिखा रही हो, तुम एक तरफ भी झलक नहीं दे रही हो मुझे। तो तुमने किस स्कूल से, किस पाठशाला से एजुकेशन ग्रहण की है? तुम लेना तो मन भर चाहते हो, तुम लेना तो मन भर चाहते हो, मन भर का मतलब यहाँ चालीस सेर से है। तुम लेना तो मन भर चाहते हो, परंतु देने के लिए छटाक भी, छटाक का मतलब है सेर का सोलहवां भाग, यानी कि छोटा सा भी हिस्सा देने के लिए तैयार नहीं हो।
भाई मतलब कि कहने का मतलब यही है कि भाई जब तुम एक तरफ तो सौ परसेंट एफर्ट लगा रहे हो और अगला जो है वो दस परसेंट भी मतलब कि कुछ हमें अपना रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, दस परसेंट भी, तो बड़ी दिक्कत वाली बात है, फिर तो फ़ायदा ही नहीं हुआ ना। तो यहाँ पर कह रहे हैं अर्थात तुम दूसरे का मन तो बड़ी चतुराई से मोह लेते हो, पर बदले में मन जरा भी किसी को नहीं देते हो। घनानंद सुजान को कह रहे हैं कि तुम जो हो चतुराई से किसी का मन को मोह तो लेते हो, पर अपना मन जरा सा भी किसी और को नहीं देते हो। ये है पांचवा पद। इसका विशेष पक्ष देखते हैं क्या कहता है। इसका विशेष भाव है वो है प्रेम के पथ में बुद्धि और तर्कशीलता के लिए कोई स्थान नहीं है। ये विशेष भाव देखने के लिए मिला। प्रेम के वास्तविक स्वरूप का निरूपण बड़े सुंदर ढंग से किया गया है। मुहावरे का प्रयोग हुआ है, एकांत दूसरे आंख नहीं, परी पड़ो हो पड़े है, मन लेहु पदेहु छटाक नहीं, ये अच्छा मुहावरा है। अनुप्रास, श्लेष, यमक, रूपक अलंकार का प्रयोग किया गया है। कहते हैं कि इन्हें रस मूर्ति कहा जाता है। छंद सवैया है, ब्रजभाषा का अत्यधिक प्रयोग किया गया है, वही है ब्रजभाषा ही है सब में। इनका लास्ट और अंतिम कवित्त है, इस कवित्त को भी देख लेते हैं, इस पद को भी। ये छठा पद है आपका इस चैप्टर में। देखिए यहाँ पे लिखा है, मेरोई जीव जो मारत मोही, मेरोई जीव जो मारत मोही, तो प्यार कहा तुम सो कहानो है, तुम सो कहाने कहानो है, आखिन हु पहचानी तजी, कुछ ऐसे ही भगानी को लहने हो लहने है, आस तिहारिये हो घनानंद, कैसे उदास भय धैने है, जान है, है जान है होत इते पे अजान जो, तो इत तो बिन पवाक ही धैने है। एक बार इस पद को जरा दोबारा देखते हैं। मोरई जीव जो मारत मोही, तो प्यारे कहाँ तुम सो कहाने है, आखिन हु पहचानी तजी, कुछ ऐसे ही भागिन को लहने हैं, आस तिहारिये हो घनानंद, कैसे उदास भय धाने हैं धाने हो, जान है होत इति पे अजान जो, तो बिन पावक ही धैने हो धैने है। तो ये आपका छठा और अंतिम कवित्त पद है।
इसका व्याख्या आप देखते हैं क्या है आखिरकार। तो देखिए बिल्कुल वही करना है। मेरो ही जीव देख सकते हो आप, मेरो ही जीव, शुरू के दो शब्द और एंड के तीन शब्द ले लिए हैं और बीच में डेड डैश कर दिया। इससे आसानी रहती है टीचर को एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट को में कॉपी चेक करने के रिगार्ड के दौरान। देखिए शब्दार्थ देखें तो शब्दार्थ इसका एक शब्द है मेरोई। मेरोई का मतलब मेरे ही, मेरे ही, मेरे ही या मेरा ही। जीव, जीव का मतलब है प्रेमी मन। मारत का मतलब है कष्ट देना। मारत एक शब्द आया है यहाँ पर, मारत, ठीक है, देख सकते हो आप, जो फर्स्ट लाइन का ही एक दो तीन चार चौथा शब्द है। मारत का मतलब कष्ट देना। सॉरी इसके लिए माफ़ी चाहूँगा, ये दिक्कत कर देता है कभी कभी। मारत का मतलब कष्ट देना। मोही का मतलब है स्वयं को। तजी का मतलब है त्याग या भागिनी। तजी का मतलब क्या है? त्याग है ओनली ऑन। भागनी का मतलब क्या है? भाग्य, भाग्य विधाता। लहना का मतलब क्या है? लिखा। आस का मतलब क्या है? आशा। वह का मतलब क्या है? होकर। वह, वह का मतलब क्या है? होकर। दहनो, दहनो का मतलब क्या है? जलना। इते पे का मतलब क्या है? इते पे, इते पे का मतलब है इस पर। अजान का मतलब क्या है? अनजान। पावक का मतलब क्या है? आग। भ्राग्नि का मतलब क्या है? दहनो। भ्राग्नि दहनो का मतलब क्या है? जलना, जलना। भ्राग्नि दहनो एक ही शब्द है, इसका मतलब है जलना। तो आपने ये इसके शब्दार्थ देखे। अब इसके हम प्रसंग की तरफ रुख करते हैं, क्या है इसका प्रसंग भाव। इसमें लिखा हुआ है प्रस्तुत छंद के रचयिता कवि घनानंद हैं, ये पता ही है। घनानंद स्वच्छंद काव्य धारा के आधार स्तंभ कवि हैं। इन्होंने अपने काव्य में स्वच्छंद प्रेम के गीत गाए हैं और अपने व्यक्तिगत जीवन से इन्हों में इन्होंने जो कुछ देखा है, जो कुछ भोगा है, उसे ही अपने काव्य में वर्णित किया है। इस छंद में कवि कहते हैं कि प्रेम के प्रेम में प्रियतम द्वारा दिए गए दुख के लिए वह स्वयं दोषी हैं। यानी कि उनके प्रेम में, उनके प्यार में, उनके लव में जो उनके लवर ने, लवर के द्वारा जो उन, उन्हें दुख मिले हैं, उसके लिए वो खुद दोषी हैं। सुजान दोषी नहीं है, उनकी लवर दोषी नहीं है कि उन्होंने दुख दिए, नहीं, वो खुद दोषी हैं इसके कारण। घनानंद इस बात को कह रहे हैं, बताओ। अब इसमें देखिए व्याख्या भाव इसका देख लेते हैं। व्याख्या भाव है इसका, कभी अपनी प्रियसी यानी कि सुजान, सुजान से कोई शिकवा या शिकायत नहीं करते, कोई भी कंप्लेंट नहीं है, कोई भी वो नहीं है कि हाँ मैं तू मेरे से रूठ गई, मैं तेरे से वो हो गया, नाराज़ हो गया, कोई भी कंप्लेंट नहीं।
कोई भी कंप्लेंट वगैरह नहीं करते हैं, बल्कि अपनी दयनीय दयनीय दयालुता स्थिति के लिए स्वयं को ही जिम्मेदार मानते हैं कि भाई मेरे ही दयालुता के कारण ही मुझे वो सुजान जो है नहीं मिल पाई। वे कहते हैं कि मैं आज जिस पीड़ा और कष्ट में हूँ वह अपने प्रेमी मन के कारण हूँ। मेरे अंदर जो लव के प्रति जो करुणा है, ठीक है, उसके कारण मैं खुद हूँ, मेरी जो दयालुता है। आज मेरी प्रेमिका ने मुझसे मो मोड़ लिया है, मुंह जो है मोड़ लिया है मेरी प्रेमिका सुजान ने, मुझे पहचानने से इनकार कर दिया है। यह मेरे भाग्य का दोष है, मेरे भाग्य का दोष है। प्रेम की विरह रूपी आग में जलता हुआ मेरा मन बहुत आशा के साथ तुम्हारी ओर देख रहा है। यानी कि अभी भी अभी भी घनानंद को सुजान के लिए आशा है कि अब भी वो मिल जाएगी, अब भी वो मेरी हो जाएगी, अब भी वो आस लेकर बैठे हैं, आस के साथ तुम्हारी ओर देख रहे हैं घनानंद। मेरी मनोदशा को जानकर भी तुम अनजान बन गए हो। यानी कि घनानंद कह रहे हैं कि मेरी तुमने दशा देख ली है जब भी तुम अनजान बन गए हो। अब तो मुझे बिना आग के ही इस विरहानुभूति की अग्नि में जलना होगा। बिना आग के मतलब कि बिना आग के इस विरहानुभूति की अग्नि में जलना होगा। आग तो नहीं मिली ना, मतलब कि हम यूँ कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है जल रहे हैं पर आग नहीं है, तो क्या फ़ायदा, तड़प तड़प कर मरना, उदास रहना और बिना आग के जलते तड़पते रहना, तुम्हारे विरह की आग में जल जल कर जिए जाना ही अब मेरे भाग्य बन चुका है। यानी कि घनानंद ने किस प्रकार से एक रोमांटिक, एक लवर पोएम के रूप में हम यूँ कह सकते हैं कि किस प्रकार से जब प्रेम होता है तो एक जब विरह की वेदना होती है तो किस प्रकार की विरह होती है, तड़फ जो उठती है वो कैसी रहती है, इसको काफ़ी अच्छा व्यक्त किया है। इसका अगर विशेष पक्ष देखें तो विशेष पक्ष क्या है इसका, देखिए विशेष पक्ष है घनानंद को प्रेम के पीर का कवि कहा जाता है, आपको पता ही होगा, इन्हें रस मूर्ति कहा जाता है, ठीक है, श्रृंगार मूर्ति कहा जाता है इन्हें, पर इन्हें प्रेम का पीर का कवि, प्रेम का मुंशी भी कहा जाता है।
उपालंब श्रृंगार का उत्कृष्ट उदाहरण है यहाँ पर। अनुप्रास, उपमा, यमक अलंकार का प्रयोग इसमें किया गया है। ब्रज भाषा का प्रयोग है, माधुर्य गुण है, सवैया छंद का प्रयोग हुआ है। तो ये था इनका विशेष पक्ष। तो अब तक हमने छः के छः ये इनके कवित्त पद देख लिए हैं। मैं आशा करूंगा कि आपको ये सारे पद अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। मित्रों देखिए, मैं आपको अब एक मज़ेदार इंटरेस्टिंग इसी के ही से संबंध में एक क्वेश्चन देना चाहता हूँ। देखिए क्वेश्चन ये है, आपको घनानंद दिख रहे हैं फोटो में, ये घनानंद ही हैं, ठीक है। ये ब्लैक कलर में जो फोटो है ये घनानंद ही हैं। मुझे ये बताइए, मैंने इनकी आपको सबसे जब स्टार्ट कर रहा था उस दौरान छोटी सी स्टोरी बताई थी। आपको कमेंट बॉक्स में ये लिखकर बताना है कि घनानंद जो हैं किसके राज दरबार में राजकवि व मीर मुंशी थे। उस राजा का नाम लिखना है आपको कमेंट बॉक्स में। आपका प्रश्न है घनानंद, घनानंद किस राजा के राज दरबार में मीर मुंशी वे राज दरबारी कवि थे? उस राजा का नाम लिखना है कमेंट बॉक्स में। मैंने उस पूरी स्टोरी में बताया है, ठीक है। जो भी कुछ नाम है वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। देखता हूँ कि कितने बच्चों ने इसे पूरी तरह से अच्छी तरह से समझने की कोशिश करी थी पूरे इस पद को, और हम इतने मज़े के साथ जो हमने बताया। मैं आपसे यही चाहत करूँगा कि वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है, तो इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अब मैं आपको बता दूं, पूरे यूट्यूब इतिहास में इस पर कोई भी वीडियो पर काम नहीं कर रहा है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। जो आपका फ्रेंड सर्किल है Hindi Kavita मध्यकाल आधुनिक काल उनके साथ लगी हुई है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। क्यों शेयर करने से ही वीडियो चल सकती है, मेरी मेहनत कबूल हो सकती है। मैं ऐसी ही video DU examination related, syllabus related इस चैनल पर अपलोड कर ले करता रहता हूँ। ड्यू एग्जामिनेशन एकदम अपडेटेड रिलेटेड कि कोई भी ड्यू एग्जामिनेशन रिलेटेड अपडेट आता है, किसी भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड अपडेट आता है, वो इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। तो मैं आपसे यही चाहत करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब और उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो। इस वीडियो को शेयर करना मत भूलना, क्योंकि आपके एक शेयर से किसी और के वो ज़िंदगी के लिए अच्छा सिद्ध हो सकता है। तो मैं आपसे यहीं तक का समय मांगा था, तो हमें दीजिए अब तक आने वाले समय के लिए, जब तक के लिए इजाज़त। हम मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।